Hi friends and uh, how are you doing today? IELTS का आज जो इवनिंग स्लॉट एग्ज़ाम हुआ फिफ्टींथ ऑफ जनवरी, उसका रिव्यू मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। वंस अगेन लिसनिंग में बहुत सारे एमसीक्यूज आए, सेकंड और थर्ड सेक्शन दोनों ही एमसीक्यू से भरे हुए थे और कितना आपको परेशान किया तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। रीडिंग के तीन टेक्स्ट थे, तो तीनों टेक्स्ट में से सेक्शन थ्री जो था, जो राइटर्स के ऊपर कुछ आया था, वो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड लगा। कीपिंग वाटर अवे और टी एक्सपोर्ट पर दो कॉन्टेक्स्ट और भी थे। अगर यही आपकी रीडिंग थी और यही आपकी भी लिसनिंग थी, कहाँ पर आपने टेस्ट दिया और कितने क्वेश्चंस के आपको आंसर्स याद हैं तो कमेंट सेक्शन में बताइए, so that we can prepare the answer key. तो अभी इससे पहले कि मैं आपके साथ राइटिंग टास्क डिस्कस करूं, मैं आपका कमेंट चाहता हूं कमेंट सेक्शन में। सिटी बताइए प्लीज़, और कहाँ पे आपने टेस्ट दिया और क्या आपसे वैक्सीनेशन के बारे में पूछा या नहीं। मॉर्निंग स्लॉट का जो मैंने रिव्यू वीडियो शेयर किया उसमें कुछ स्टूडेंट्स के कमेंट आए हैं कि नहीं, उनसे तो पूछा भी नहीं, और कुछ वेन्यूज़ पर ये कहा ये तो फालतू का डॉक्यूमेंट है, हमें इससे क्या लेना। <laughs> तो आईडीपी अगर इसे फालतू का डॉक्यूमेंट कह रहा है तो इसका मतलब ये है कि स्टूडेंट्स को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप वैक्सीनेटेड नहीं हैं तो अगर आप हैं फिर तो क्या मज़े की बात है। प्लीज़ इवनिंग स्लॉट वाले भी इस चीज़ पे ज़रूर बताएं कि आपसे क्या वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट जो उन्होंने मांगा या नहीं मांगा, या ऐसा कहीं हुआ कि वैक्सीनेटेड ना होने की वजह से आपको एग्ज़ाम देने से मना कर दिया। तो बात करता हूँ अगर टास्क वन एंड टास्क टू की, तो टास्क वन में आया था एक पाई चार्ट जो कि सबसे इजी टाइप ऑफ टास्क रहता है, और टास्क टू था लाइफ एक्सपेक्टेंसी पे, और मैं कहूँगा कि ये घुमाकर आपको डाल दिया ऐसे कि बुढ़ों की जो पॉपुलेशन है वो ग्रो कर रही है।
तो
इसके इम्प्लीकेशंस पूछे थे कि लाइफ एक्सपेक्टेंसी बढ़ गई है, मतलब अब लोगों की उम्र बढ़ गई है, उनकी डेथ काफ़ी लेट हो रही है, अस्सी नब्बे साल तक ज़िंदा रहेंगे, तो क्या इम्प्लीकेशंस हैं। I believe कि आप सभी ने काफ़ी अच्छे से ये ऐसे हैंडल कर लिया होगा। इसी ऐसे का आंसर आपको राइटिंग बूस्टर में भी मिलता है, आप चाहे तो अपने वर्क को कंपेयर भी कर सकते हैं। And this is pretty much all in this video. तो अभी डेफिनेटली शेयर कीजिए अपना view and experience related to today's exam in the comment section of this video. Thanks for watching and bye bye for now.